ओम सर्वे भवन्तु सुखिनह सर्वे संतु निरामयाह सर्वे भद्राणि पस्यंतु मा कस्चित दुख भाग भवेत ओम सांतिही सांतिही नमस्कार म बसंत विश्वामित्र भ्योजाओन आई सके कुछु चैतन्य चिन्तन का साहत्मा चराहरू चिर्वीर चिर्वीर गरदै गीत गायर बिहानी बोलाई रहे काशन। डाणामा घामपानी जुलकीन थाले सभई जाना उठेर आपनो कर्ममा लागी सके। कोई उर्थैसन अजुरपानी उर्थनोस, जागनोस रत्यार होनोस आपनो उदेश्य प्राप्तिको महान यात्रामा उपनी सद भन्छा चरै बेती, चरै बेती अर्थात चली रहनू केही गरी रहनू, हात बादेर, कहिलेई नवस्नू, बियान बियान जे सोची रहनुबायको छा, जे जे को चिंतन गर्दै उनूंच, सभई कर्मारू, सफल बनून, देश, बिदेश, जहां भैपनी, खुशी र सुखी रहनोस, सारिरिक, मानस्षिक्र, अध्यात्मिक सुभ, मंगल मय, फल्दाई र, उत्सब मय बनाऊन, भगवान सिबले माता पार्वतिलाई सुनाऊनी गरेको, अम्रित कथा अर्थात, राम कथा सुनाऊ र, सुनाऊ, आधि कभी भानुभक्त को नासो, उहां कै भाब्र सैलिको कल्पना गर्दै रामायड पड़ों, र भनो मपनी पर्छू रामायड, आब़ाज निकालन नमिलने ठावमा उनुँच बने, मन मन unanim, गुलगुनाए र, आबाज निकालना मिलने ठाउम आउनूंच बने मज्जाले आबाज निकालेर रामायट पड़ों आउनों सुरुगरों युद्ध कांड को 260 सुलुक बाट राबन का सीर काटन लाई जब बाण फेक्या प्रभोले तहां तालाई का फल जैं गिर्या तपनी सीर गीरेन प्रिथी भी महा एकोतर सय सीर गिर्या जति गिरुन सब्बन लाग्या जसै क्या भो आज भनी परभुकन पनी आश्चर्य लाग्यो तसै ठूला दैत्य बड़ा बड़ा बिरपनी जुन्बाण ले मारिया सोही बाण पनी आज राबण उपर ताके र खुप मारिया काण चन सिर पनी बाण ले र दस सिर भैमा खसाल चन पनी फेर जियू का तियू सिर हुन्या गरु कसो क्या भो यहा को जनी यो चिन्ता रगुनात का जब पर्यो सामने भी विशन गया यो हेतु छ भने रहेतु जति हो सब्विन्ति गरदा भया ब्रह्मा को बरदांच सिर खसी गया फेर उम्रनन सिर भनी फेर अम्रित पनी नाविमा छतवपो मर्दैन काट्या पनी त्यो अम्रित सब सोसी बक्सनु हाऊस सब सुक्छ अम्रित जसाई चाड़ै त्यो मारी जांच तेस बखतमा उर्ताईन फेरी कसाई हाज जोरे रसबै बिवी सन जिले यो गुईय खोली दिया ठाकुर ले पनी अगनी बाण जटपट हाने रसोसी लिया त्यो अम्रित जब सोसी बक्सनु भयो यो दिन छ अर्ती भनी रिशले सक्ति ली बिवी सन उपर ताके रहान्यो पनी रामले सक्ति रसिर्दसै छिनि दिया फेर एक सिर्को भय नाना सस्त्र लियेर खुप्षित लड्यो रामका अगाडी गई त्यस बीचमा पनी मातली अगिशरी हज्जोरी बिन्ती गर्या एना त्राबन लडचयो अजभन्या फेर सस्त्र हन्नै पर्या बर्मास्त्रै अब छाड़ी बक्षनो होस खुम्मर्म तोण्या गरी मार्न्या युक्तित एक एही चनाहिता मर्दैन कस्तै गरी बिन्ती मातली को सुनी प्रभुजिले एक बार तुरुन्तै लिया जस्मा अगनिर बायु सुर्य इसमेत लोकपाल बश्या काथिया मंत्र्या बेद बिदान लेर धनुमा त्योबार लगाया जसै प्राणी लाई पनी बहुत भयबायो खुब भूमिका पिन्ता सै राबन को तई छाती ताकी कनबाड छोड्या मरोश्यो भनी तेस बाणलेत तहां सहाज मरी गयो गुमेर लवट्यो पनी बाकी राक्ष्य सजोथिया तिपनी सब दवडेर भागी गया जिद्भोश्री रगुना थको पनी तहां सम्पुर्ण खोशी भया तेस बीचमा नगरा बजा परवुपर खुपुस्प ब्रिस्टी भयो नाचा अफसर गन रिसी खुसी भया सम्पुर्ण को ताप गयो राबन को पनी देह देखी तही तेज निस्क्योर सुर्यई सरी श्री राम चंद्रजी मा मिली पनी गयो सबका नजर मा परी विश्ण दोएसी परस्त्री मा रत हुन्या यो ब्रम्म घाती पनी श्री राम चंद्रजी मा मिली कासरी यो आश्चर्य लाग्यो भनी गर्या बात्सब देवता गन हरो नार जिवाही गया जाले राबन राममा मिली गयो त्योता ही भन्दा भया अहले आमिले योद्ध कांड को 279 सुलक्सम बाचन गरें यहां रामले राबन को जती टाव का काटे पनी जिव का त्यू बैपची राम को चिन्ता बिविशन द्वारा राबन मारने जुक्ती राबन को अम्रित राम द्वारा सोशन सारती मातली द्वारा ब्रमास्टर प्रहर गन रामलाई आग्रह रामद्वारा राबन को बद्र राबन को तेज को राम मा मिलन लगायत का प्रसंध रैकाशन भागवान सिव माता पार्वतिलाईक राम कथा सुनावदे भन्णोंछ ये पारवती रामले रावन का टाव का काटी दिन्दा पणी रावन नम्मारे पची सृरी राम अत्यंत बिश्मीत हुनु भायो। तेस पचि अणेक थारी सस्त्र धार्न कर्नी विचार गर्न भायो। जुन जुन बाणले पराकर्मे दैत्य मारी का थिये तरती बाणले रावनलाई मारन नसकेर निस्पल भायता। रामले चिंता गर्यर का बेला नजीकै रहेका बिविशन बन्दचन। ये राम एस रामनलाई ब्रमाजीले बर दिनुबायको छा। भगवान ब्रमाले एसका काटिये का हात्र सीर समेत फेरी ततकाले नयावई उत्मन्न उन्येचन बनी आसिरवाद दिनुबायको छा। बिविशन बन्चन रामनको नावीमा कुंडलको आकार्मा अम्रित राखियेको छा। यसलाई आग्ण्यास्त्र द्वारा शुकाही दिनुवस तेजपचि रामनको बल्ल मृत्ति उन्येचा। बिविशन को यस्तो बसं शुनी स्री रामले एवटा बानलाई आग्ण्यास्त्र द्वारा सम्युकत गरी रामनको नावीमा प्रहार गरनुबायो। तेस पची महा बली स्री रामले राबन का सीर्र हात अरलाय पनी काटि दिनुबायो राबन पनी क्रोधीत बहयोर बिविशनलाय लक्षित गर्दै महा भयानक सक्तिको प्रहार गर्यो तर रामले सुबण जडित तीखा बानरले बीचमे काटि दिनुबायो Бालमे की रामायन मा राम राम को युद्ध को यस परशंगलाई सरी प्रस्थूद गरिये कुछ रामर रावन को युद्ध एरना आयका अगस्तिय मुनीले स्री रामलाई रावन माती बिजय प्राप्त गर्नका लागी आदित्ते रिदय स्तोत्रम नामक प्रभाप साली मंत्र दिनुबायको छा यो मंत्र जापे पच्छी मात्र रामले राबन माती बिजय प्राप्त गर्न सक्णू भाय कुछा अईले पनी मानिशरू यो मंत्र जापेर बियान बियान सुर्यलाई आर्गे दिने गर्शन रापु सक्तिशाली भाय को महसुस गर्शन आधित्य रिदेश्तोत्रम एस्परकार रहे गुछा ततो युद्ध परिश्रान्तम समरे चिंतया इस्तितम राबणम चागरतो द्रिष्टवा युद्धाय समुपस्तितम दैब तैस्च समा गम्य द्रस्टुम भ्यागतो रणम उपगम्य बर्वित्रामम अगस्तियो भगवाम्स्तदा उता स्री रामचन्दर जी युद्ध बाट थाकेरत चिंता गरदै रण भुमिमा उभीनु भायको थियो तेती खेर रामण पनी युद्ध का लागी उहाको अगिल तीर उपस्तित भायो इस तो देखेर भगवान अगस्ति मुनी जो दिवत्तार का साथमा युद्ध यर्नका लागी आउन भायको थियो श्री राम का साथ गायर भण्दु भायो राम राम महांबाहो श्रिनु गुयम सनातनम एन सर्वा नरिन बत्च समरे बिजैस्यसे आदित्या रिदयं पुण्यं सर्वसतरु बिनासनं जयाभां जपन्यित्यं अक्षयं परमम सिवं सर्व मंगलं ँगल्यं सर्व पाप प्रनासनं चिंता सोक परसमनं आयुर बर्दन मुत्तमं सबैका रिदयमा रवन गरने महाबाहो राम यो सनातन गोपनिय स्तोत्र सुन, बच्छ, हे मेरा प्यारा राम, एसको जब बाटती मिले युद्धम आपना समस्त सत्रो अरु माथी बिजय पावने छो एस गोपनिय स्तोत्र को नाम हो आदित्य रिदाय, यो परम पवित्रर संपून सत्रो लाई नास गरने वाला छो यो नित्य अक्छायर परम कल्यान में स्तोत्र हो, संपून मंगल अरुको पनी मंगल हो यो चिन्तार सोकलाई मेटावने तथा, आयूलाई बढ़ावने उत्तम साधन हो रस्मी मन्तम समुद्यन्तम देवाशूर नमस्किर्तम, पूजय सोबिवस्वंतम भास्करम भुवने स्वरम सर्व देवात्म कोहस तेजस्वी रस्मी भावनह एश देवाशूर गनाल लोकान पाति गवस्तिविही एश ब्रह्माच विष्णुस्च सिवह इसकंदह प्रजापतिही मैंद्रो धनदह कालो यम सोमो हैपंपतिही पितरो बसव साध्या आस्पिनव मरुतो मनुहू बायूर बन्नी प्रजाप्राण रीतू करता प्रभाकरह आदित्यह सविता सुरिया खग पूशा गवस्तिमान सुवन सदिरिश्यो भानुर हिरन्यरेता दिवाकरह हरी दस्वह सास्त्रार्ची सप्त सप्तिर्मरिचिमान तिमिरोन मतन संबुस तोस्ता मार्तंडो कुम्सुमान रन्य गर्व सिशिरस तपनो हस्करू रविही अग्नि गर्वो दिते पुत्र संख सिशिर नासनहा ब्योम नातस्तमो बेदी रिक्यजू साम पारगहा धान ब्रिष्टी रपा मित्र्यो बिंद्य बेती प्लबंगमहा आतपी मंडली मिर्त्यो पिंगल सर्वतापनहा कविर विश्व महा तेजा रक्ता सर्व भवत बवह नचेत्र गरह तारा नाम अधिपो विश्व भाव नहा तेज सामपी तेज स्वी द्वाद सात्मन नमस्तुते भगवान सुरिय आपना अनंत किरन अरुबाट सुसोवित रस्मीबान उनुँछ उहा नित्य उदय उनेवाला देवतार असुर अरुबाट नमस्कृत बिवस्वान नामले प्रसिद्ध परभालाई विस्तार गर्नोने भासकर्र संसार का स्वामी भुमने सोर उनुँछ टि मिले इनैं का रस्मी मते नमः, समुद्ध्यते नमः, देवास्र नमस्कृताई नमः, बिवस्वते नमः, भासकराई नमः, भुमेने सोराई नमः, यो मंत्र द्वारा पुजनगर उनुच मंत्र द्वारा पुजन गर संपून देवता इनका नहीं सोरुप हुन। इनी तेज का रासी तथा आपनो किरनरुले जरत का सत्ता एबं स्पूर्ति दाता हुन। पिता, बसु, साध्य, अस्विनिकुमार, मरुदगर, मनु, बायु, अगनी, परजा, प्राण, रितु अरलाई प्रकड गरने वाला तथा प्रभाका पुजसमुव हुन। एरन्य रेता, ब्रमांड को उत्पत्ति को बीज, दिवाकर, रात्री को अंदकार दूर गरेर, दिनमा प्रकास फईलावने वाला, हरी दक्ष्य, दिशारुमा ब्यापक अथवा, हरियो रंका गोडा बयका, सस्त्रार्ची, हजारों किरनरुबाट सुसोवित, साथ गोडा बयका, मरिची मान किरनरुबाट सुसोवित, तिमिरोन मथन अंदकार लाई नास गरने वाला, सम्भू कल्याण का उद्गम स्थान, तोस्टा भक्तारु को दुख्ध दूर गरने अथवा, जगत लाई संबार गरने वाला, मार्तंड कर ब्रमांड लाई जीवन परदान गरने वाला, अमसुमान कीरन धारन गरने वाला, हिरन्य गर्व, ब्रह्मा, सिशीर सुभाब बातने सुखदिने वाला, तपन गर्मी पैदा गरने वाला, अहसकर, दीनकर, रवी सबैका इस्तुतिका पात्र, अगनी गर्व, अगनीलाई गर्वमा धारन गरने वाला, अधिती पूत्र, अनन्द सुरूप एवं व्यापक सिशिर नासन सीथ लाई नास गरनी वाला व्योम नाथ आकास का स्वामी तमोवेदी अंधकारलाई नस्ट गरनी वाला रिग एज़ुँर सामबेदका पार गामी धना पृरिष्टी का कारण अपाम मित्रल जल्लाई उत्पन गरने वाला बींद्य विथी प्लमंगम आकास्म तिब्र बेगली हिन्ने वाला आतपी गाम उत्पन गरने वाला मंडली कीरन सम्होलाई धारन करने वाला मिर्तियु मिर् सर्व तापन सबैलाइक ताप दिने वाला कभी तिरकाल दर्शी विश्चु सर्व सुरुप महा तेजस्वी रक्त रातो रंगवैका सर्व भवत भव सबैको उत्पत्तिको कारण नच्छेत्र गरहर तारारकवा स्वामी विश्चु भावन जगतलाई रक्ष्या गरने वाला तेजस्वी अर्वा पनी अती तेजस्वी तथा द्वाद सात्मा भारा सुरुप महा अव्यक्त अनुँच इ सबै नामबाट प्रसिद्ध सुरेदेव हजुलाई नमस्कार छव बरमेसानाच्य तेशाय सुराय आदित्त्य वर्चासे भासोते सर्ववक्षाय रौध्राय बपोसे नमा तमुगनाय हिमंगनाय सत्रुगनाय मितात्मने कृत गणनाय देवाय जोती सांपताये नमां तप्त चामिकर आभाय हराय विश्व कर्मने नमस्तमों विनिंग्नाय रूच एलोक साक्षिने। नासे तेश वैभूतम तमेश स्रिजती प्रभू, पाय तेश तप स्तेश बर्षत तेश गवस्ति भी। नासे तेश वैभूतम तमेश स्रिजती प्रभू, पाय तेश तप स्तेश बर्षत तेश गवस्ति भी। एतत त्रिगुणितम जवत्वा युद्देश बीज इस्यती, अस्मिन्छने महाबाव राबणम तम जईस्यसी, एव मुक्त्वाततो गस्तियो जगाम सय था गतम। एतत छृत्वामा तेजा नस्ट सोको भवत्तदा, धारया मास सुप्रितो रागव परितात्म बान। आदित्यम प्रेक्च जप्तेउधम परम्भर्षम बाप्तवान, तिरिराचम में सुचिर्भोत्वा धनु राधाय ब्रियवान। राबणम प्रिच्चे रिष्टात्मा जयार्थम समु पागमत, सर्वयत्नेन मता ब्रितस्तस्य बदे भवत् अथरवीर बदनिरिक्चे राम मुदितमना परमं परिष्ट्यमान, निशिचरपति सम्चय अंबिद्यत्वा सुरगण मत्दे गतो बचस्तोरेती। युथियो आदित्ते रिदेस्तोत्र, भगवान सिब माता पार्वति लाइभन्नोंच, ये पार्वति टाव काहरू काटिये पचे रावन को तेज कमबायोर, काटिये र जरेका भहेंकर सीररू का कारण, उतेंत भहेंकर मलीन देखियो, अब उयोटा मुख्य सीर्र, दुई हातले मात्र सहित बायो, रिशाय को रावन ले फेरिपनी अनेकों सस्त्र अस्त्रर को बर्षा गरी राम माती प्रहार गरियो, तेसे गरी स्रीराम ले पनी रावन माती अनेकों बानर को बर्षा गरी दिनु बायो, एसरी बानर सेनार राक्षे सेना का बीच जथा बावी हान इस तो भयानक युद्ध का बीच मा मातलीले स्री रामलाई समझाए हे रगुबर एस रामन को बदका लागी छिट्टाई ब्रमास्त्र प्रहार गर्नोष देवतावले रामन को जुन बिनास्काल निश्चित गरिका थिये तियो एई समयो तर हजुरले एसको शीरला छेदन न घरनोला किनकी बरदान अनुसार सिरमा प्रहार गर्यर रामन मर्न सकथ दैनो केवल मर्मा इस्थान मा प्रहार गर्य मात्र यू मर्न सक्थ स्रीरामले पनी फोतकार गर्येको सर्प जस्तै तेजीलो योटा बाण लिनुभयो जुन बाण को दाया बाया बाया बायूर टुपमा सुरिय तथा अगनी रैका थी तेज दिव्य बाण को सोरुप आकास जस्तै थीयो बाण को गरूंगो पनामा मेरूर मंदराचल स्थापना गरियेको थीयो जोर्नियर मा महा तेज अस्वी लोगपालर रुच्तापि थी संपून लोग को भायनास गर्न समर्थ तेओ अस्त्र सुरिय समान अत्यंत तेजीलो भायकोले स्वेम मा देदिप्प्य मान थीयो एस्तो अदभूत्र भयानक अस्त्र लाई स्री लामले समात्नु भायो तेज पची स्री लामले तेज बाणलाई बेदोक्त बिदि द्वारा अभी मंत्रन गर्नु भायो रा धनुसमाती चडानु भायो श्री लामले तेज बाण धनुसमाती चडाय पची प्रलाय होने आसंकाले संपून प्राणी डरायर प्रिथिवी हल्लिन थालिन अत्यंत रिशायका श्री रामले धनुलाई बेस्सरी खिचेर अत्यंत साबदान भायी रावनलाई मारन तेज मर्म घाती अस्त्र को प्रहार काल समान बैंकर मुख बायकोर बजरधारी इंद्रद्वारा छोडियेको बजरजस्तो असाध्दे बेग बायको त्यो बाण रामन को छाती मा बजरियो त्यो बाण रामन को छाती बीत्र गुशियो र तिसले महा काय रामन को छाती लाई तुरुन तै फुटाई दियो रामन को प्राण हरन गरी त्यो बाण पिर्थिव वित्र गुशियो। एस परकार त्यो दिव्य बाण ले रामन को संबार गरे पची फेरी रामकै ठोक्रुमा फर्कियो। रामन को हाथ बाट ततकालै बाण सहित को ठुलो दन स्छुटियोर राक्षेस राज रामन प्राण सुन्य भाईर चक्कर खादे भुईमा ढलियो। सिद्ध, चारंड रा देवतारू स्रीराम को इस्तुति गरे अंतर एक्षेमा अपसरारू नाशन थाली। रावन को सरीर बाट शुर्य जस्ते चमकीलो जोती निस्की सबै देवतारूले हरदा हरदै स्रीराम भित्र पस्न कायो। त्यों देखेर देवतारले भने अहो महात्मा रावन को असाद्धे थुलो भागे रहे चा। बेदान्त रामायण मा पनी इस परसंगलाई शरी प्रस्तूत गरिये को छा। संस्किर्त्वई बंबिलापमच रामेड संगरे हतह। सच्चिदानन्द रूपस्य ध्यान बाणे न तक्छने। अफुले गरेको कुकर्मको बिलाप गरदै युद्ध का लागी आयको रावन लाई। स्रिरामले परमेश्चोर को ध्यान रूप बाण प्रार गरी मन रूपी रावन को बद गरनु गयो। आध्यात्मेक द्रिश्टली एहरदा मन नै रावन भयको। तिसेले सत्चंग गरी मन को कलमस हटावनु नै रावन को बधो। एई संदेश संगई भगवान सिबली माता पार्वतिलाई सुनावने करीको राम कथा बाट आजका लागी विश्ट्राम चाहांचु। अजर को दिन सुबराओस धिरै धिरै सुबकामना नमस्कार।